हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल मामी किचन में। तो आज हम बनाने वाले हैं स्पेशल चने दाल का हलवा। अधिकतर लोग इसको शब बारात में बनाकर खाते हैं। आपका जब भी दिल करे इसको बनाकर खा सकते हैं। एक से डेढ़ महीने तक ले इसको स्टोर कर कर भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो हमने ये चने दाल को 500 ग्राम चने दाल है, इसको हमने वाश कर कर इसको दो से तीन घंटे के लिए भिगो कर रखा था। आप चाहे तो ओवरनाइट के लिए भी भिगो कर रख सकते हैं। हमने 500 ग्राम चने का दाल लिया था और 400 ग्राम हमने चीनी ले लिए हैं। आप चाहें तो ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी चीनी ले सकते हैं। एक कटोरी घी ले लिए हैं, एक गिलास हमने दूध लिए हैं, ये 250 ग्राम दूध है। चने को दाल को बॉयल करने के लिए हमने एक गिलास दूध लिए हैं। हमने ये किशमिश लिए हैं, नारियल लिए हैं, ये काजू ले लिए हैं, ये थोड़ा सा फूड कलर लिए हैं। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। हमने ये थोड़ा सा हमने ये थोड़ा सा घर का इलायची पाउडर है, इसको कूट कर ले लिए हैं। अब एक कढ़ाई ले लेते हैं। हमने कढ़ाई ले लिए हैं, इसको हाई फ्लेम पर रखे हैं। इसमें दाल, जो चने का दाल हमने भिगो कर रखा था, इसमें रख देते हैं। अब इसमें दूध दूध ये गिलास जो रखे थे इसमें रख देते हैं। इसे मिक्स कर लेते हैं। हमने एक मिनट तक हाई फ्लेम पर इसको बनाएंगे, उसके बाद इसको लो फ्लेम कर देंगे 20 मिनट के लिए। हम इसको ढक कर 20 मिनट तक लो फ्लेम पर बनाएंगे, एक मिनट तक ले हाई फ्लेम पर बनाएंगे, 20 मिनट तक ले लो फ्लेम पर इसको कुक करेंगे दाल को। 15 से 20 मिनट हो गया है, अब दाल को चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं हमारा दाल एकदम अच्छा से कुक हो गया है। इसको हम पूरा नहीं पकाएंगे, 80 से 90 परसेंट तक इसको पकाएंगे। देखिए हमारा दाल अच्छे से पक गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमने दाल को एक प्लेट में निकाल लिया है। इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अच्छे से इसको फैला दिए हैं। ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने ये दाल को पीस लिए हैं। हमारा दाल ठंडा हो गया था तो हमने इसको पीस लिए हैं, मिक्सी में ग्राइंड कर लिए हैं। ये देखिए कितना फाइन पाउडर बना है। अगर हम इसको हंड्रेड परसेंट पका देते तो ऐसा नहीं बनता, ये गीला हो जाता। तो हम एक कढ़ाई ले लेते हैं। हमने कढ़ाई ले लिए हैं, इसको हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिए हैं। देखिए हमारा कढ़ाई हीट हो चुका है। दो से तीन चम्मच इसमें घी ऐड कर देते हैं। हमारा घी गर्म हो गया था, इसमें दाल को ऐड कर देते हैं। सारे दाल को हम इसमें ऐड कर देंगे।
अब हम इसको अच्छे से भूनेंगे 10 से 15 मिनट तक ले, जब तक ले ब्राउन कलर ना हो जाए। जब देखिए हमने इसको 10 से 15 मिनट मीडियम फ्लेम पर हमने इसको भूना है। देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर चेंज हो गया है। ये अच्छे से भून गया है। इसको अब एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिए हैं। कितना अच्छा से इसको भून लिए हैं, देख सकते हैं। इसको एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब एक कढ़ाई ले लेते हैं। कंटिन्यू चलाते हुए हमने इसको भूना है। हमने कढ़ाई ले लिए हैं। इसको हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए रखे हैं। हमारा कढ़ाई हीट हो चुका है। इसमें दो से तीन चम्मच घी ऐड कर देते हैं। आधे घी का हम बचा लेते हैं। इसको लास्ट में हलवा में यूज करेंगे। हमने जो ड्राई फ्रूट रखा था इसमें ऐड कर देते हैं और आधे हम बचा लेते हैं। लास्ट में हम इसको हलवा के ऊपर गार्निश करेंगे। अब इसको थोड़ा थोड़ा भून लेते हैं, हल्का ब्राउन होने तक। देखिए हमारा ये ड्राई फ्रूट है वो भुना गया, भुन गया है। अब इसमें जो चीनी हमने रखा था इसमें ऐड कर देते हैं। इसे मिक्स कर लेते हैं। जिस कटोरी से हमने चीनी लिया था उसी कटोरी से इसमें पानी ऐड कर देते हैं। देखिए यह हमारा चाशनी में उबाल आ गया है। कूटा हुआ इलायची का पाउडर है, इसमें ऐड कर देते हैं। इसमें जो फूड कलर रखा था इसमें ऐड कर देते हैं। इसे मीडियम फ्लेम पर हम पाँच मिनट तक ले पकाएँगे कि हमारा चाशनी थोड़ा गाढ़ा हो जाए। हमारा चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है। ये देखिए हमारा चाशनी भी थोड़ा थोड़ा गाढ़ा हो गया है। हमारा एक तार दो तार का चाशनी नहीं बनाना है। इसमें थोड़ा थोड़ा हम जो चने का दाल का पीस कर रखा था इसमें ऐड कर देते हैं। और गैस का फ्लेम एकदम लो रहना चाहिए। थोड़ा थोड़ा कर कर मिक्स करेंगे कि कहीं पर भी लम्स ना बने। इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। देखिए हम हमने इसको दो मिनट तक ले कंटिन्यू इसको भुना है। देखिए हमारा हलवा कितना अच्छा बना है, कितना शाइन दिख रहा है। प्लेट में हम घी लगा लेते हैं जिसमें ये हलवा रखेंगे। हमने एक प्लेट ले लिए है, इसी में अपना हलवा को सेव करेंगे। अब इसमें बरस से थोड़ा इसको ग्रीस कर लेते हैं। घी लगाकर इसको ग्रीस कर लेते हैं।
अब हमारे हलवा को इसमें रख देखिए, हमने सारे हलवे को इस प्लेट में निकाल लिए हैं। इसको हाथ से अच्छे से सेप कर देते हैं। देखिए, हमने हलवा को सारे सेप कर लिए हैं। इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट ऐड कर दिए हैं, तो अच्छे से गार्निश कर दिए हैं। आप चाहे तो जिस शेप में काटना चाहते हैं उस शेप में काट लीजिएगा। हम इसको अब काट कर आपको दिखाएंगे। आप भी इस तरह से हलवा बनाकर एक बार टेस्ट कीजिए कि कैसा हमारा हलवा बना है और कमेंट में लिखिए। हमारे हलवे को अब हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद आपको हम कट कर कर दिखाएंगे। देखिए, हमारा हलवा ठंडा हो गया था, हम इसको कट कर लिए हैं। देख सकते हैं आप कितना अच्छा हमारा हलवा बना है, कितना परफेक्ट हमारा हलवा बना है। देखिए, हम आपको तोड़ कर दिखाते हैं। देखिए, इस तरह से आप भी एक बार हलवा बनाकर ट्राई कीजिए। ये हमारा कतली वाला हलवा कितना टेस्टी बना है। आप भी इसको एक बार ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले रेसिपी में। Bye bye.